नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepiusayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम बात करेंगे DRDO के द्वारा बनाई गई मेडिसिन 2DG के बारे में। ये 2DG क्या मेडिसिन है, इसे कैसे इस्तेमाल करना है, किस कंपनी के द्वारा इस मेडिसिन का निर्माण हो रहा है, इसके अलावा वैज्ञानिकों ने और सरकार ने इस मेडिसिन के बारे में क्या बताया, इन सारी बातों की चर्चा आज इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने लाएंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं हम DRDO रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, इसके द्वारा एक मेडिसिन बनाई गई है जिसे कि एंटी कोविड ड्रग कहा गया है। इस मेडिसिन का नाम है 2DG, 2-deoxy-D-Glucose medicine है जो कि कोरोना से संक्रमित मरीजों के लिए काफ़ी ये कारगर है। वैज्ञानिकों ने एवं सरकार के द्वारा इस मेडिसिन के बारे में क्या बताया गया, आइए हम देखते हैं। इस दवा के इस्तेमाल से कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों में रिकवरी रेट बढ़ा है, काफ़ी जल्दी रिकवरी होती है। इस दवा को एक सैसे के रूप में, जिसमें कि पाउडर के रूप में ये इस्तेमाल होता है, इसे पानी में डालकर संक्रमित मरीजों को पिलाया जाता है। DRDO के वैज्ञानिक डॉक्टर सुधीर चंदा के अनुसार यह दवा 2-ऑक्सी-डी-ग्लूकोज है। इसे लेने से वायरस की जो ग्रोथ है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है। आपको बता दें कि इस दवा का निर्माण भारत में स्थित डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज करेगी। इस दवा के इस्तेमाल से कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों में ऑक्सीजन पर निर्भरता काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। आइए बात करते हैं कि इस दवा को हम कब, कैसे और कितना लें। DRDO के प्रमुख जी सतीश रेड्डी के अनुसार यह दवा ग्लूकोज की तरह ही पानी में घोलकर इस्तेमाल करना है। इस दवा को मरीज के वज़न और डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन सलाह पर ही 5 से 7 दिन तक सुबह शाम 2 बार इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों, ये थी दवा DRDO के द्वारा निर्मित 2DG। इस दवा के बारे में आपने जाना कि ये दवा क्या है, किस कंपनी के द्वारा ये बनाई जा रही है, इसके अलावा इसे कैसे लेना है, सरकार इस दवा को लेकर क्या कह रही है। I hope आपको ये जानकारी काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।